नमस्कार दोस्तों, MDU CAMPUS NEWS में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं ONGC द्वारा दी जाने वाली स्पोर्ट्स की स्कॉलरशिप के बारे में दोस्तों ए टू जेड इन्फॉर्मेशन दूंगा, हर बात के बारे में दोस्तों बताऊंगा। इस आप चैनल पर नए हैं तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के सभी स्कॉलरशिप के बारे में आपको नोटिफिकेशन सूचना मिलती रहेगी। और दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको हर जानकारी बारीकी से मैं दूंगा। दोस्तों जो ये स्कॉलरशिप दी जा रही है स्पोर्ट्स की, ये ONGC के द्वारा दी जा रही है। ONGC यानी कि oil and natural gas corporation. दोस्तों ये भारत सरकार का एक सरकारी उद्यम यानी कि सरकारी कंपनी है। और कोई भी कंपनी है दोस्तों उसकी ये सरकारी नियम है कि उसकी एक सामाजिक जिम्मेदारी होती है, जिसको कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बोलते हैं। कि कॉरपोरेट की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, वो अपनी पूरी कमाई में से कुछ परसेंट फंड उनको सामाजिक जिम्मेदारियों पे खर्च करना पड़ता है। दोस्तों उसी के तहत ONGC ने अपना एक ONGC फाउंडेशन बना रखा है। तो दोस्तों ONGC फाउंडेशन साल भर में अलग-अलग तरह की स्कॉलरशिप जारी करता है। उन सब के बारे में दोस्तों अलग-अलग वीडियो में मैं बताऊँगा। इस वीडियो में मैं केवल स्पोर्ट्स की स्कॉलरशिप के बारे में बताऊँगा। दोस्तों ONGC द्वारा, फाउंडेशन द्वारा दोस्तों जो स्पोर्ट्स की स्कॉलरशिप दी जा रही है, वो उन जो खिलाड़ी हैं जो खेल में लगे हुए हैं उनकी प्रतिभा को निखारने के लिए दोस्तों, और जो नए खिलाड़ी हैं वो आगे, अ, खेल की तरफ आकर्षित हों, उनके लिए दोस्तों स्कॉलरशिप दी जाती है। इस स्कॉलरशिप के अंदर दोस्तों अलग-अलग खेल हैं जिसमें से कैटेगरी हैं सब जूनियर, जूनियर, सीनियर, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इन कैटेगरी के अनुसार, अनुसार दोस्तों हर साल स्टूडेंट को दी जाती है। जो टोटल दोस्तों स्कॉलरशिप दी जाएगी वो ढाई सौ स्टूडेंट को यानी कि दो सौ पचास स्टूडेंट को दोस्तों दी जाएगी। टोटल देश भर से सिलेक्ट किया जाएगा उनमें से। दोस्तों जो खेल, खेल हैं ये एथलेटिक्स है दोस्तों, इसमें मैन एंड वुमेन के लिए अलग-अलग सीट हैं, कितनी स्टूडेंट को मिलेगी। बैडमिंटन है, बास्केटबॉल है दोस्तों, स्नूकर है, कैरम है, चेस है, क्रिकेट है, football, golf, hockey, kabaddi, squash, table tennis, tennis, volleyball, swimming, archery, boxing, gymnastic, para sports, shooting, wrestling. दोस्तों ये, अ, बाईस खेल है टोटल, इनके लिए स्कॉलरशिप दी जाती है। आप स्क्रीन को रोक कर देख सकते हैं कि किस खेल के लिए मैन एंड वुमेन यानी कि पुरुष और महिला के लिए कितनी जूनियर, सीनियर, सब जूनियर की दोस्तों, अ, स्कॉलरशिप दी जाए, कितने छात्रों को दी जाए, कितनी सीट हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये इन खेल के लिए स्कॉलरशिप दी जाती है। इसके अलावा दोस्तों इस खेल में जो ई डब्ल्यू एस है, जो भारत सरकार ने, अ, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का जो रिजर्वेशन दिया था उसके अनुसार भी इसमें पार्टिसिपेशन किया जाता है। इसमें स्पेशल उनको रिजर्व कोटा मिलता है। तो जो ई डब्ल्यू एस के स्टूडेंट हैं वो ई डब्ल्यू एस का अपना सर्टिफिकेट भी फॉर्म भरते समय अप्लाई करें। इसके लिए दोस्तों एलिजिबिलिटी है और जो एज क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी के लिए दोस्तों ज़रूरी है कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए, वो स्पोर्ट्स पर्सन होना चाहिए, वो खेल खेलता हो, कम से कम नेशनल तक का खेल खेलता हो, और उसके अलावा वो कोई भी और स्कॉलरशिप नहीं ले रहा हो, कोई स्टाइफंड किसी भी संगठन से, अ, किसी ऑर्गेनाइजेशन से नहीं ले रहा हो। दोस्तों ये इसकी, अ, क्वालिफिकेशन है, इसकी एलिजिबिलिटी है, क्राइटेरिया। दोस्तों एज का जो क्राइटेरिया दोस्तों, एज क्राइटेरिया जो, जो चौदह से लेकर पच्चीस के बीच में एज है वही उन्हीं स्टूडेंट को दोस्तों ये स्कॉलरशिप मिलेगी। और कम से कम चौदह साल एज होगी और जो जिम्नास्टिक और स्विमिंग के लिए कम से कम दस साल की उम्र होना ज़रूरी है। ये दोस्तों एज है। इसके अलावा दोस्तों जो हर साल है ये स्कॉलरशिप रिन्यू होती है, आपको हर बार फ्रेश फॉर्म इसके लिए भरना पड़ता है। जो डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट के अंदर दोस्तों आपका बर्थ सर्टिफिकेट सबसे ज़रूरी है, बर्थ सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए। इसके अलावा आपका पासपोर्ट हो, आधार कार्ड हो या टेंथ की क्लास का सर्टिफिकेट हो आपका, इन तीनों में से कोई भी हो आपका वो ज़रूरी लगेगा दोस्तों। बर्थ सर्टिफिकेट और पासपोर्ट, आधार कार्ड और टेंथ के सर्टिफिकेट में से कोई एक आपको देना पड़ेगा। बर्थ सर्टिफिकेट आपको मैंडेटरी है, ज़रूरी देना पड़ेगा दोस्तों। ये डॉक्यूमेंट्स के प्रूफ हैं। इसके अलावा जो स्कॉलरशिप दी जाएगी दोस्तों, किन स्टूडेंट को कितनी दी जाएगी, जूनियर को, सीनियर को, सब जूनियर को। तो दोस्तों जो सब जूनियर स्टूडेंट हैं, जो सब जूनियर खिलाड़ी हैं, सब जूनियर खिलाड़ी को पंद्रह हज़ार से लेकर बीस हज़ार तक दी जाएगी। नेशनल लेवल का जो खिलाड़ी पंद्रह हज़ार उसको दी जाएगी हर महीने, और इंटरनेशनल लेवल का जो खिलाड़ी है उसको बीस हज़ार रुपये हर महीने दिया जाएगा। जो जूनियर कैटेगरी के खिलाड़ी हैं उनको बीस हज़ार हर महीने दिया जाएगा नेशनल लेवल के खिलाड़ी को, इंटरनेशनल लेवल के खिलाड़ी को पच्चीस हज़ार हर महीना दिया जाएगा। और जो सीनियर खिलाड़ी हैं दोस्तों उनको पच्चीस हज़ार रुपये नेशनल खिलाड़ी को और इंटरनेशनल खिलाड़ी को तीस हज़ार रुपये पर मंथ ये दिए जाएंगे स्कॉलरशिप दोस्तों। हर साल दोस्तों सेलेक्ट होती हैं, कोई फेक नहीं है। ONGC से हम लगातार जुड़े रहे हैं, ONGC की साइट को देखते रहे, तो हर बार दोस्तों अलग अलग तरह की स्कॉलरशिप मिलती हैं, तो आप इसको फेक ना मानिए, बिल्कुल सही है दोस्तों। इसका जो बेनिफिट्स है दोस्तों, benefits and facility of sports person, इसके लिए दोस्तों जो ONGC की टीम है वो कंपटीशन करवाती है कंट्री में अलग अलग जगह पे, तो आप उसके अंदर भी पार्टिसिपेशन कर सकते हो स्कॉलरशिप के तहत ही आपको वहाँ अलग से स्टाइफंड दोस्तों टी ए डी आपको मिलेगा टूर्नामेंट्स के अंदर। Sports person of scholarship shall also be provide playing kits with ONGC। दोस्तों स्पोर्ट्स पर्सन जो होगा इस, इस स्कॉलरशिप को लेने वाला, उसको ONGC अपने लोगो, लोगो यानी कि अपने मार्के के तहत अपने ONGC लिखा होगा जिसके ऊपर, उसके साथ आपको आपकी स्पोर्ट्स की O N, किट ONGC द्वारा दी जाएगी। इसके अलावा दोस्तों स्कॉलरशिप होल्डर में avail individual health insurance cover पाँच लाख, जो भी स्कॉलरशिप का दोस्तों होल्डर होगा, स्कॉलरशिप लेगा, उसका पाँच लाख का इंश्योरेंस भी उसके द्वारा किया जाएगा दोस्तों। दोस्तों स्पोर्ट्स की स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने का जो टाइम है वो सात सितंबर से इक्कीस सितंबर तक है। सात सितंबर दो हज़ार बाईस से इक्कीस सितंबर दो हज़ार बाईस के बीच में आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उस लिंक पर जाकर इस स्कॉलरशिप के फॉर्म को दोस्तों भर सकते हैं, जो भी खिलाड़ी हैं, और अपने जानकारों को भी दोस्तों इसके बारे में बताएं, क्योंकि पच्चीस से तीस हज़ार रुपये दोस्तों कम नहीं होते हैं। पूरे महीने में, हर महीने मिलेंगे दोस्तों, एक साल तक मिलेंगे और एक साल बाद आपको दोस्तों दोबारा भी आप फ्रेश फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कोई भी और जानकारी होगी तो आपको बता दी जाएगी वीडियो के माध्यम से। जानकारी आपको मिले इसके लिए दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।